हेलो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं बैंकिंग सेक्टर के एक और शेयर के बारे में आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूं, जिसका क्वार्टर फोर का result आ चुका है, जिसका नाम है IDFC First Bank। तो यहाँ पर आप लोगों को इस कंपनी का जो result आ चुका है क्वार्टर फोर एफ वाई ट्वेंटी वन का, तो यहाँ पर आप लोगों को जो result है वो कैसा देखने को मिल रहा है। कंपनी का जो एन पी ए है, बैंकिंग सेक्टर से जुड़ी हुई ये कंपनी है, तो यहाँ पर एन पी ए और यहाँ पर से कंपनी का जो ग्रोथ है वो आप लोगों को देखना पड़ता है। वो क्वार्टर एंड क्वार्टर और ईयर ऑन ईयर बेसिस पर हम कंपेयर करेंगे कि कैसा ग्रोथ चल रहा है कंपनी का, आने वाले समय में क्या हो सकता है, कंपनी के अंदर क्या-क्या चीज़ें हैं जो आप लोगों को ध्यान में रखने लायक है, ये सारी की सारी चीज़ें आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो ये वीडियो अंदर देखते रहना, आप लोगों को हंड्रेड एंड टेन परसेंट वीडियो अच्छा लगेगा। तो सबसे पहले न्यूज़ क्या निकल के आती है, न्यूज़ नहीं सॉरी, यहाँ पर से result कैसा निकल के आता है वो डायरेक्टली बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर से IDFC First Bank के ऊपर आ चुके हैं और यहाँ पर कंपनी का जो डिविडेंड का आप लोगों का सवाल होगा कि कंपनी ने डिविडेंड दिया है कि नहीं, तो यहाँ पर आप लोगों को साफ साफ मैं बोल देता हूँ कोई भी प्रकार का डिविडेंड कंपनी का देखने को नहीं मिल रहा है। तो यहाँ पर आप लोगों को जो, अ, result है एट मई, आठ, एट्थ मई ट्वेंटी ट्वेंटी वन को देखने को मिल रहा है। और उसके साथ साथ यहाँ पर से हम सबसे पहले result के ऊपर चलते हैं, result कैसा देखने को मिल रहा है। तो result आप लोग देखते हो तो यहाँ पर आप लोगों को ये सारी की सारी जो अमाउंट्स है वो आप लोगों को पहले बोल देता हूँ लैक्स में है, ये चीज़ याद रखना। और यहाँ पर आप लोगों को जो ये जो सबसे पहले कंपनी का इनकम कैसा रहा है, तो कंपनी का इंटरेस्ट इनकम सबसे ज़्यादा होता है, तो कंपनी ने इंटरेस्ट इनकम देखने को मिल जाता है और, अ, अदर इनकम देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर हम डायरेक्टली टोटल इनकम दोनों को मिलाकर टोटल इनकम देख लेते हैं। तो टोटल इनकम हम बात करेंगे, उससे पहले क्वार्टर एंड क्वार्टर हम सारी की सारी चीज़ों को कंपेयर करेंगे और ईयर ऑन ईयर बेसिस पर, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले कंपनी का क्वार्टर एंड क्वार्टर result कैसा रहा है, तो कंपनी का क्वार्टर एंड क्वार्टर result आप लोग देखोगे तो यहाँ पर थोड़ा बहुत आप लोग बोल सकते हो कि अच्छा रहा है क्वार्टर एंड क्वार्टर मेरे हिसाब से, क्योंकि यहाँ पर से कुछ ज़्यादा गिरावट नहीं देखने को मिल रही है इनकम के अंदर, ठीक है। इनकम के अंदर यहाँ पर कोई भी ज़्यादा गिरावट नहीं है और ईयर ऑन ईयर बेसिस पर कंपनी ने जो result है वो इम्प्रूव किए हैं, जो अगेन एक अच्छी बात है। अभी हम बात कर लेते हैं कंपनी का, चलो इनकम तो अच्छा है, चलो एक्सपेंडिचर की बात करते हैं तो एक्सपेंस कितना किया है कंपनी ने, तो कंपनी का एक्सपेंस यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है, आ, घटता हुआ देखने को मिल रहा है कंपनी का एक्सपेंस। और यहाँ पर हम बात करें कंपनी का जो एक्सपेंस है, आ, क्वार्टर एंड क्वार्टर थोड़ा बहुत फ्लक्चुएट है, यहाँ पर आप लोग बोल सकते हो। आ, ये सारी की सारी अमाउंट्स है वो लैक्स में है, हम कर देते हैं करोड़्स में कन्वर्ट। तो कंपनी का टोटल एक्सपेंस रहा है, इस दो आंकड़े को हम कर देते हैं रिमूव, four thousand, one hundred eighty eight crore rupees का इस कंपनी का एक्सपेंस रहा है, तो आप लोग वो देख सकते हो। और उसके साथ साथ, पीछे, रेवेन्यू इनकम कितना हो रहा है, तो four thousand eight hundred Thirty four point zero one crore rupees का कंपनी का इनकम रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर इन दोनों का डिफरेंस करने से पहले यहाँ पर से कंपनी का ईयर ऑन ईयर एक्सपेंस एक्सपेंस की बात करें तो ईयर ऑन ईयर एक्सपेंस घटा है। ये कंपनी बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से रिटर्न दे रही है, ये मेरे को एक अच्छी चीज़ लगी। अभी हम बात कर लेते हैं डायरेक्टली नेट प्रॉफिट के ऊपर, उसमें कोई दिक्कत आती है तो हम ऊपर की तरफ देखेंगे नेट प्रॉफिट कैसा रहा है कंपनी का। तो यहाँ पर आप लोगों को देखो, यहाँ पर आप लोगों को क्वार्टर एंड क्वार्टर कोई दिक्कत है देखने को नहीं मिल रही है। क्वार्टर एंड क्वार्टर यहाँ पर आप लोगों को देखो हाँ जो result है क्वार्टर एंड क्वार्टर अच्छा देखने को मिल रहा है, बेहतरीन देखने को मिल रहा है। जो आप लोग देख सकते हो यहाँ पर जो रिसेंट सा result है, आ, इसमें देखो यहाँ पर result क्यों बेहतर इस क्वार्टर के अंदर एक्चुअल में जो result था उतना उतना ज़्यादा कुछ खास था नहीं, पर इसमें क्यों बेहतर रिटर्न देखने को मिल रहा है, क्योंकि इसकी वजह यही है कि जो जो ये कंपनी है यहाँ पर आप लोग देखते हो तो कंपनी में जो टैक्स एक्सपेंसेस होते हैं, टैक्स एक्सपेंसेस वहाँ पर माइनस देखने को मिल रहा है, टैक्स एक्सपेंस माइनस में देखने को मिल रहा है, जिससे क्या होगा, टैक्स एक्सपेंस माइनस होगा तो वो डायरेक्टली ऐड हो जाएगा इनकम के मतलब प्रॉफिट के अंदर। तो इसी की वजह से यहाँ पर से जो result है वो बेहतरीन तरीके से इम्प्रूव होता हुआ देखने को मिल रहा है। और यहाँ पर हम बात कर लेते हैं टैक्स की बात करें, पिछले दो क्वार्टर में यहाँ पर से टैक्स लिया गया था और इस बार टैक्स दिया गया है, इसी की वजह से मतलब टैक्स के मोनोपोल मतलब टैक्स की अदला बदली की वजह से यहाँ पर से result में अच्छा देखने को मिल रहा है। हम आप लोग क्वार्टर एंड क्वार्टर देखोगे तो, और ईयर ऑन ईयर बेसिस पर कंपनी का जो result है बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। और यहाँ पर जो दिक्कत है वो कहाँ पर है पता है, आ, यहाँ पर आप लोग देखोगे profit and loss for ordinary activities before tax, तो पहले टैक्स देने के पहले जो ऑर्डिनरी एक्टिविटीज़ होती है उसकी वजह से यहाँ पर से कंपनी को कितना आ, कितने रुपीस का, कितने करोड़ रुपीस का लॉस हुआ है, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। Total two thousand two thousand three hundred three hundred seventy four crore rupees का लॉस हुआ है कंपनी को। इसी की वजह से पिछले साल जो लॉस बुक किया था कंपनी ने नेट प्रॉफिट के अंदर, ठीक है, नेट इनकम के अंदर, प्रॉफिट के अंदर यहाँ पर से लॉस बुक किया था। तो ये चीज़ आप लोगों को ध्यान में रखनी है। कंपनी का जो result है वो तो इम्प्रूव होते हुए देखने को मिल रहा है इसी की वजह से। और उसके साथ साथ यहाँ पर से आप लोगों को मैंने वो भी बता दिया कंपनी का जो result है वो कैसा रहा है। और एक और चीज़ आप लोगों को बतानी रहेगी, कंपनी कंटिन्यू अपना प्रो प्रोविज़न है ना वो बढ़ाती जा रही है। और आप लोग देखोगे तो यहाँ पर से कंपनी का जो प्रोविज़न है ईयर ऑन ईयर बेसिस पर आप लोगों को घटता हुआ देखने को मिलेगा, पर यहाँ पर जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेसिस पर कंपनी अच्छा तरीके से प्रोविज़न बढ़ा रही है, ये एक एक अच्छी चीज़ लगी मेरे को। और उसके बाद हम बात कर लेते हैं नेट प्रॉफिट की बात कर ली हमने, net profit for net profit for periodic year, main जो यहाँ पर से जो चीज़ आती है वो, तो यहाँ पर मेन जो चीज़ आती है वो आप लोगों को देखने को मिल जाती है।
वन ट्वेल्व था आप लोगों को ओके यहाँ पर से हम रिमूव कर देते दो आंकड़े और one hundred twenty seven crore rupees का कंपनी ने इस क्वार्टर में इनकम किया है, मतलब प्रॉफिट किया है। अभी हम बात कर लेते हैं पिछले क्वार्टर में। पिछले क्वार्टर में twenty one hundred twenty nine crore rupees का कंपनी ने इनकम किया था। और उससे पहले की बात करें पिछले साल मार्च क्वार्टर के अंदर, तो यहाँ पर हम 2020 के मार्च क्वार्टर की बात करें 71 करोड़ रुपीस का इनकम किया था। तो कंपनी का जो प्रॉफिट है बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से बढ़ रहा है, कोई ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर एंड क्वार्टर, ये मेरे को एक चीज़ अच्छी लगी। अभी हम बात कर लेते हैं एनपीए, जो सबसे ज़्यादा मैटर करता है। तो यहाँ पर आप लोग देखते हो तो एनपीए में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। ग्रो देखो यहाँ पर आप लोगों को दिखाता हूँ, ग्रॉस एनपीए होता है उसके अंदर बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। पहले बहुत ज़्यादा बढ़ गया था, 2.6% का ग्रॉस एनपीए था, उसके बाद ये कम होते हुए देखने को मिला one point three three percent का, और उसके बाद अगेन ये बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। और उसके बाद देखो जो रिजर्व्स होते हैं ना उसको यूज़ करते के देखो नेट एनपीए, जो नेट एनपीए होता है उसको कम कर दिया। ग्रॉस एनपीए ज़्यादा हो गया था, इसी की वजह से यहाँ पर नेट एनपीए देखोगे तो आप लोगों को मतलब ये कंपनियाँ क्या करती है, आ, अपना जो रिजर्व्स होते हैं, अपने पास जो भी पैसा होता है वो आ, जो नॉन प्रॉफिटेबल एसेट्स होते हैं, एनपीए होते हैं, उसके अंदर डाल देता है, पैसे ऐड किया जाता है, जिसके जिससे क्या होता है जो कंपनी का जो लॉस होता है वो ज़्यादा दिखता नहीं है और कंपनी ओवरऑल प्रॉफिट में दिखती है, बस इसी की वजह से। तो एनपीए की बात करें, एनपीए बहुत ज़्यादा मैनेज करना बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट होता है एक कंपनी बैंकिंग सेक्टर के लिए। तो यहाँ पर one point eight six percent का एनपीए देखने को मिल रहा है आ, इस साल का, ठीक है, इस क्वार्टर का, और इस साल में भी यही सारी की सारी सिचुएशन बन रही है, ठीक है। तो आप लोगों को मैंने सारी की सारी चीज़ें बता दी है। कंपनी का जो result है ओवरऑल मेरे को अच्छा लगा है, मेरे पर्सनल पर्सनली मैं बोलूँ तो। अभी हम बात कर लेते हैं यहाँ पर से, आ, और तो कुछ है नहीं इसमें बताने लायक यहाँ पर से। अभी हम बात कर लेते हैं डायरेक्टली शेयर के ऊपर चलते हैं। शेयर में कुछ चीज़ें जानने लायक है वो आप लोगों को मैं बता देता हूँ। तो यहाँ पर से एक एक और चीज़ मैं बता देता हूँ, जो कंपनी का जो result तो चलो अच्छा है, पर यहाँ पर जो कंपनी का जो प्रोविज़न था वो बहुत ज़्यादा कम हो चुका है, इसी की वजह से आप लोगों को ये चीज़ ध्यान में रखनी है। और यहाँ पर से IDFC First Bank की यहाँ पर से चार्ट पैटर्न के ऊपर आ चुके हैं, fifty six point seven rupees का अभी चल रहा है शेयर। और यहाँ पर हम नीचे वन मंथ फर्स्ट डे में तो यहाँ पर से गिरावट देखने को मिल रही है, पर फाइव डेज़ की बात करें फोर परसेंट की तेज़ी है, वन मंथ की बात करें वन पॉइंट सिक्स परसेंट की तेज़ी है, और उसके साथ साथ सिक्स मंथ की बात करें सेवेंटी टू परसेंट की तेज़ी है, और यहाँ पर वन ईयर की बात करें वन सेवेंटी सेवन परसेंट की तेज़ी। एक समय ये दो रुपये बीस रुपये पर था, और अभी की बात करें तो भाई क्या ही कमाल मचा रहा है। और उससे पहले यहाँ पर से अठारह रुपये या सत्तर रुपये भी गया होगा, तो वो भी आप लोगों को ध्यान में रखना है। तो आप लोगों को मैंने बता दिया सारे के सारे जो इन्फॉर्मेशन थी। अभी हम बात कर लेते हैं मैक्सिमम चार्ट पैटर्न, ये 2015 में ही लिस्ट हुई है अभी, और 2015 से अभी तक यहाँ पर से कंपनी ने इतना ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दिया है। आ, अभी एक आप लोग बोल सकते हो कि एक जोन में ही चल रही है, एक ही जोन में चल रही है। कोरोना की वजह से यहाँ पर से डीप मिला, वरना तो ये ऐसे ही ऐसे ही चलती होती। देखो यहाँ पर से ऐसे ही चलती होती। तो यहाँ पर से आप लोगों को ये चीज़ें ध्यान में रखनी है। तो कंपनी अच्छी है, कंपनी का काम अच्छा है, पर अभी बैंकिंग सेक्टर में मत पड़ना, ये मेरी एडवाइस है। ये चीज़ याद रखना, बहुत ही ज़्यादा गोल्डन एडवाइस आप लोग बोल लो तो भी आप लोगों का चलेगा, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना, अभी बैंकिंग सेक्टर में पढ़ना है तो बस HDFC, कोटक और बस ये दोनों में से एक में पढ़ सकते हो, बाकी तो सारी की सारी और SBI, इन तीनों में से एक में पढ़ सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर अब PSU बैंक लेना है तो, तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। गुड बाय, गुड बाय, फिर मिलते नेक्स्ट वीडियो में। गुड बाय, और कोई भी दिक्कत हो तो मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना। Good bye.